Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहाँ अपलोड करता हूँ मैं BSc mathematics, physics and IIT JAM mathematics से रिलेटेड वीडियो लेक्चर। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम यहाँ पे nuclear physics के बारे में। इससे पहले भी मैंने दो से तीन टॉपिक्स इसके ऊपर अपलोड किए हैं और इसके बाद के वीडियोस भी आप हमारे PLAYLIST में जाके देख सकते हैं, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बात कर रहे थे Nucleus के बारे में, Nucleus की साइज़, उसके लाइक फॉर्मेशन के बारे में, कैसे वो बनता है, लाइक उसमें क्या क्या पार्टिकल्स होते हैं, उन सब के बारे में। जो सबसे पहले जो सबसे लाइक फर्स्ट एक्सपेरिमेंट जो दिया गया था वो रदरफोर्ड भाई साहब के द्वारा दिया गया था। तो जो बहुत ही लाइक इम्पोर्टेंट हुआ इस एटॉमिक फिजिक्स में या फिर हम nuclear physics के अंदर। तो उन्होंने Nucleus की खोज की, डिस्कवरी की, Nucleus के बारे में कुछ चीज़ें बताई। तो फर्दर आगे स्टडीज़ हुई जिनमें अलग अलग टाइप्स के मेथड दिए गए, अलग अलग टाइप्स के लाइक अजम्पशंस दिए गए जिनके बेसिस पे Nucleus के साइज़ का हम पता लगाते हैं। उसी में से एक मेथड है X-ray method to find the size of nucleus. Actually nucleus की साइज़ फाइंड करने का सीधा सा मीनिंग ये होता है कि आप Nucleus के रेडियस को बताइए तो आप उसकी साइज़ का पता लगा सकते हैं। इतना ये पता चल गया था कि Nucleus जो है वो स्फेरिकल फॉर्म में है, ठीक है, सॉलिड स्टेट में, बहुत स्टेबल कंडीशन में है। तो अल्टीमेटली उसके इफेक्ट को लाइक आप पहचान सकते हैं, या फिर जहाँ तक उसका इफेक्ट होता है, लाइक ये ये सेंटर पॉइंट है, यहाँ से इसका फील्ड जो न्यूक्लियर फोर्स होता है उसका जहाँ तक इफेक्ट होता है, उस इफेक्ट की रेडियस को आप पता कर लेते हैं तो वो उस Nucleus की साइज़ को रिप्रेजेंट करता है। जनरली ये एजम्पशंस दिए गए थे। इससे पहले भी हमने Nucleus की साइज़ पे रिलेटेड एक वीडियो बनाया है, तो आप आई टैब पे क्लिक क्लिक करके या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वहाँ जाके भी आप वीडियोस को देख सकते हैं। बात करते हैं मेजोनिक या म्यूनिक पार्टिकल होता है, मेजोन या म्यून, म्यून पार्टिकल जिसको कहते हैं, उसमें X Ray Method से हम क्या करते हैं, Nucleus की साइज का पता लगाते हैं, उसकी रेडियस फाइंड करते हैं। तो मेजोनिक लाइक अब मेजोन्स क्या होते हैं, देखो जैसे Nucleus के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स होते हैं, उसी टाइप से मेजोन्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, लाइक हमारे पास में मेजोन्स लाइक पार्टिकल्स जो होते हैं जिनको हम पाई प्लस पाई माइनस या जिनको पाई जीरो इस टाइप से डिनोट किया जाता है, न्यूट्रल पार्टिकल होता है ये वाला, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव होता है। सेम एज जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होते हैं, उसी टाइप से मेजोन्स पार्टिकल होता है। और found during the collision between high energy proton. ये कब मिलते हैं, जब दो हाई एनर्जी प्रोटॉन कोलाइड करते हैं तब ये पार्टिकल्स आपको मिलते हैं। अब कैसे मिलते हैं, जैसे मैंने कह रहा हूँ यहाँ पे मैंने दो पार्टिकल, दो सॉरी दो प्रोटॉन्स लिए, उन दोनों प्रोटॉन्स को हमने यहाँ पे।
कोलाइड कराया। अब प्रोटॉन को कोलाइड कराने पे प्रोटॉन मिलता है, साथ में एक न्यूट्रॉन टाइप पार्टिकल मिलता है और एक पाई प्लस पार्टिकल आपको यहाँ पे मिलता है, ये इस टाइप का होता है। सिमिलरली अगर आप कहेंगे इसी टाइप से हम फर्दर और प्रोटॉन और प्रोटॉन का हम यहाँ पे कोलाई लाइक इसका कोलिजन होगा तो वहाँ से आपको पार्टिकल प्रोटॉन मिल सकता है, प्रोटॉन मिल सकता है और उसी के साथ में पाई प्लस मिल सकता है। और सिमिलरली हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि अगर प्रोटॉन और प्रोटॉन आपस में कोलाइड करते हैं या फिर कनेक्ट हो लाइक रिएक्शन करते हैं या फिर कोलाइड होता है जनरली, तो आपको वापस क्या मिलता है, प्रोटॉन, प्रोटॉन और उसके साथ में एक्चुअल में these are the energy, ठीक है। तो एक पाई माइनस और पाई प्लस इस टाइप से आपको मिलता है, ये चीज़ें आपको वहाँ पे मिलती है। तो ये जो पार्टिकल्स होते हैं इनको म्यून्स कहते हैं। ये म्यून्स जो होते हैं these pi mesons, mesons का म्यून को एक ही बात होता है। Like these pi mesons decay due to muons, like ये मेसोन्स जो होते हैं वो म्यू लाइक म्यून से लाइक एक्चुअली जो आपको से मैं क्लियर कर देता हूँ कि ये म्यून्स होता है, ये पार्टिकल्स जो होता है mu plus mu minus, these are the muons and anti muons, and इससे मिलके लाइक इससे इनके डीके से हमको मिलता है मेसोन्स। मेसोन्स जो होते हैं pi plus pi minus pi ये होता है, ठीक है। अब पाई प्लस जो होता है this is the like this is the meson, और ये बनता है आपका म्यून से, यानी कि म्यू प्लस, और एक होता है इसके साथ में एनर्जी पैकेट जिसको अपन न्यूट्रिनो कहते हैं, this is the neutrino, okay, ये न्यूट्रिनो होता है, this is the neutrino. Similarly अगर हम बात करें यहाँ पे पाई माइनस के बारे में, तो पाई माइनस जो होता है वो एंटी मेजोन जिसको कहते हैं और एंटी न्यूट्रिनो, इसके साथ में क्या होता है भाई, एंटी न्यूट्रिनो होता है। ये पाई मेजोन्स और एंटी न्यूट्रिनो जो होता है इसके साथ में होता है। लाइक ये आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे इस म्यू प्लस का जो एंटी पार्टिकल होता है वो ये होता है, और न्यूट्रिनो का जो एंटी पार्टिकल होता है वो एंटी न्यूट्रिनो कहलाता है, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं यहाँ पे। तो ये उनके डीके से हमको मिलता है। अब एक्चुअल में इसके हेल्प से हम एक्सरे रेज को हम अंदर न्यूक्लियस के तरफ डालते हैं, उसका स्कैटरिंग होता है वहाँ से, और उस बेसिस पे हम क्या करते हैं, न्यूक्लियस के साइज यानी कि उसकी रेडियस जहाँ तक उसका इफेक्ट है उसको हम पता करते हैं। When a beam of pi minus particle is passed through the neutral medium, neutral medium से जब ये पास होता है then the muons are captured by the atom of the medium in the electron lies orbit, such atoms are called muonic. अब देखो होता क्या है कि ये मैं कहता हूँ कि न्यूक्लियस है और ये हमारा कोई एटम है, ठीक है। अब इस एटम के अंदर जो होता है क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये सब हम जानते हैं, ठीक है। इस एटम के अंदर जो है वो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। अब ये इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं, लाइक यहाँ पे दो होते हैं, हम कहते हैं।
ठीक है, अब इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं उनमें क्या होता है, जब हम यहाँ से इसके ऊपर एक जो ये इलेक्ट्रॉन का एटम है, ठीक है, अब एटम किसका हो गया, इलेक्-, ये इलेक्ट्रॉन का एटम जो कि बोर ने इंट्रोड्यूस करवाया था। अब क्या होता है कि जो म्यून्स जो होते हैं, जब इनके ऊपर alpha sorry pi minus particles जो होते हैं उनको इनके ऊपर डाला जाता है, तो ये मेसोन्स जो होते हैं वो कैप्चर्ड कर लिया जाता है एटम के द्वारा, एटम उनको कैप्चर कर लेता है। तो अब क्या होता है, जब यहाँ पे इस टाइप का ये न्यूक्लियस हो गया, ये ऑर्बिट्स हो गए, अब ऑर्बिट्स में इलेक्ट्रॉन की जगह कौन ले लेता है, इलेक्ट्रॉन की जगह यहाँ पे जो म्यून्स होते हैं, म्यू पार्टिकल्स जो होते हैं वो इसकी जगह ले लेते हैं। तो अब यहाँ पे आपको क्या मिलेंगे भैया, इसकी जगह पर ये म्यून्स मिलेंगे। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स की जगह पर ये म्यून्स आते हैं। हालांकि म्यून्स जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन के जितने स्टेबल नहीं होता है। ये जो भी एटम म्यून्स का जो एटम बनता है, ये इसको हम म्यू एटम कहते हैं, और म्यून्स का जो एटम बनता है दिस इज नॉट स्टेबल, ये कभी स्टेबल हो नहीं सकता। बिकॉज ऑफ दैट अगर आज ये होता तो इलेक्ट्रॉन की जगह पे हमको एटम की जगह पे, इलेक्ट्रॉन के एटम की जगह पे हमको ये एटम देखने को मिलता, बट ये स्टेबल नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि इनकी एनर्जी जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। अब एनर्जी ज़्यादा कैसे होती है उसके बारे में भी बात करते हैं। तो एक्चुअल में हमें इससे क्या पता चलता है, जब हमने एक्सरे स्कैटरिंग किया, X Ray Method का यूज़ किया, तो जो म्यून्स जो है वो L minus L pi minus particle जाके कैप्चर होते हैं। तो उन कैप्चर होने से एक्चुअल में जो उसकी एनर्जी जो होती है वो एनर्जी स्टेट हमको पता चलती है। अब गोल्ड फॉइल के अंदर जो रदरफोर्ड ने एक्सपेरिमेंट किया था वो गोल्ड फॉइल के ऊपर, गोल्ड का जो न्यूक्लियस होता है उसके ऊपर लाइक उसकी जो एनर्जी होती है वो हम यहाँ पे फाइंड करते हैं। एक एनर्जी हम इलेक्ट्रॉन्स के लिए फाइंड करते हैं, एक एनर्जी हम यहाँ पे क्या करते हैं म्यून्स के लिए फाइंड करते हैं, दोनों का कंपैरिजन करते हैं। और जो एनर्जी जिसकी कम होती है वो स्टेबल होता है, ऑब्वियस है। तो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कम होती है इससे, क्योंकि इसका जो मास होता है वो इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा होता है। म्यून्स का जो मास होता है, the muonic particle is higher than the electron, ये इलेक्ट्रॉन से भारी होता है। And the radius of the muonic orbit, तो जो ये म्यूनिक ऑर्बिट आप देख रहे हैं इसकी रेडियस जो होती है will be the 207 smaller than, actually अगर आपको बताऊं तो मास ऑफ म्यून्स जो होता है ना दैट इज 207 times of like 207 times of mass of electron, बहुत भारी होता है ये इलेक्ट्रॉन से, 207 गुना भारी होता है, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी रेडियस जो होती है 207 गुना स्मॉलर होती है, और ऑर्बिट्स की जो रेडियस होती है वो म्यून्स ऑर्बिट्स की रेडियस से 207 गुना छोटी होती है, तो इनकी एनर्जी जो होती है वो कम होती है। अब in case of gold foil, क्योंकि रदरफोर्ड ने जो एक्सपेरिमेंट किया था वो गोल्ड फॉइल के ऊपर किया था। Radius of the gold nucleus 7.5 into ten to the power minus fifteen metre या एक फर्मी भी इसको कहते हैं। Radius of the first orbit of the muonic in the gold nucleus then that mu for A U, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन के लिए जो इसका रेडियस मिलता है आपको वो मिलता है जनरली इलेक्ट्रॉन वाले ऑर्बिट के लिए seven point five into ten to the power minus fifty. But अगर बात करते हैं हम यहाँ पे म्यूऑन्स के केस में, radius of muons for A U atom, A U like A U nucleus की जो रेडियस मिलती है वो three point five into ten to the power minus fifteen metre मिलती है, इससे कम मिलती है। अब एनर्जी की बात करते हैं। इन जनरल अगर मैं एनर्जी की बात करता हूँ तो इलेक्ट्रॉन के केस में इसकी एनर्जी होती है minus thirteen point six Z square upon N square E electron volt में होती है। ये हम, आ, बोर जो पोस्टुलेट्स होता है उससे हम फाइंड करते हैं। अब इन केस ऑफ म्यून्स की अगर हम बात करते हैं तो म्यून्स के केस में एनर्जी जो होती है, like energy is the minus seventeen point six Z square upon N square mega electron volt. This is very important. ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होती है, ये मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होती है, इसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई होती है, इसलिए ये पार्टिकल्स जो होते हैं, ये एटम्स जो होते हैं वो अनस्टेबल कंडीशन में रहते हैं। अब जब ये अनस्टेबल कंडीशन में होते हैं तो क्या होता है इनके ऊपर, हम उसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। तो बात करते हैं, मान लीजिए ये हमारा न्यूक्लियस है। अब इस न्यूक्लियस के अराउंड हमने क्या किया है, इस टाइप से एक हमारा ये ऑर्बिट है। अब इस ऑर्बिट में एक ऐसा समझ लीजिए एक और एक्चुअल में जो इसका लाइक जो म्यून्स लाइक इलेक्ट्रॉन्स जो होता है ना, इन जनरल हमारे एटम में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन वाले एटम में बोर ने जो इंट्रोड्यूस किया था वो सारे ऑर्बिट्स न्यूक्लियस के बाहर होता है। अब म्यून्स के केस में क्या होता है, एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है और जो लाइक इनका जो रेडियस होता है फर्स्ट एटम, अब आप समझो देखो यहाँ पे लिखा हमने कि the radius of muonic orbit will be 207 smaller than the radius of Bohr atom. तो जो यहाँ पे इसका जो फर्स्ट ऑर्बिट का जो रेडियस होता है वो इसके फर्स्ट ऑर्बिट के रेडियस से 207 गुना ज़्यादा होता है। इलेक्ट्रॉन के केस में ज़्यादा होता है, म्यून के केस में 207 गुना कम हो जाता है। जब वो रेडियस कम हो जाएगा तो उसका जो फर्स्ट ऑर्बिट होगा, म्यून्स का जो फर्स्ट ऑर्बिट होगा वो उस न्यूक्लियस के अंदर चला जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे लाइक एक सरप्राइजिंग, अ, यहाँ पे, अ, देखने को मिलता है कि जो फर्स्ट ऑर्बिट है वो उस न्यूक्लियस के अंदर चला गया। अब भैया जब फर्स्ट ऑर्बिट न्यूक्लियस के अंदर चला गया तो वो वैसे भी अनस्टेबल कंडीशन में है और उसकी एनर्जी भी बहुत ज़्यादा है, तो वो यहाँ से क्या हो जाएगा, अब ये इसकी रेडियस है, this is the radius and यहाँ पे कोई म्यून पार्टिकल पड़ा है, ये म्यून पार्टिकल है, इसका फर्स्ट ऑर्बिट है, फर्स्ट ऑर्बिटल, फर्स्ट ऑर्बिट जो कि न्यूक्लियस के अंदर है, ये पूरा न्यूक्लियस आप देख रहे हैं, न्यूक्लियस के अंदर की तरफ है, ये पूरा न्यूक्लियस है, ठीक है, this is the nucleus, nucleus के अंदर जो है वो दिस इज फर्स्ट ऑर्बिट, ये जो है वो आपका फर्स्ट ऑर्बिट है म्यून वाले एटम का। यहाँ से क्या होता है, जब ये पार्टिकल अंदर की तरफ जाएगा, अंदर लाई करेगा, ऑर्बिट के अंदर जाएगा, तो ये बहुत अनस्टेबल है, वेरी अनस्टेबल। उस केस में क्या होगा, ये यहाँ से बाहर निकलेगा और जब बाहर निकलेगा यहाँ से तो उस केस में यहाँ से एक्सरे रेज जो होगी वो यहाँ से इमिट होगी।
एक्स रेज जो है वो यहाँ से इमिट हो रही है और इनर ट्रांजिशन हाई एनर्जी जो होता है यहाँ पे इनर ट्रांजिशन यानी कि मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में इसकी एनर्जी होती है। अगर मैं इसकी एनर्जी की बात करता हूँ तो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी होती है। इस ऑर्डर की एनर्जी होने के कारण ये उस न्यूक्लियस के अंदर स्टेबल नहीं रह सकता और वैसे भी कोई ऑर्बिट न्यूक्लियस के अंदर कैसे जा सकता है, ये आप समझ सकते हैं। जा सकता है क्योंकि उसकी रेडियस जो है वो बहुत छोटी है, तो कंसिडर हमको अंदर करना पड़ेगा। अल्टीमेटली न्यूक्लियस के जो साइज़ है वो हमने पता कैसे करी कि यहाँ पे जो हमारा 207 गुना छोटा है ऑर्बिट का रेडियस, वो रेडियस न्यूक्लियस के अंदर चला गया, वहाँ से एक्सरेज निकल रही है, म्यू जो कि कैप्चर्ड हुआ था, अब म्यू माइनस जो है वो यहाँ से बाहर निकल रहा है, तो म्यू पार्टिकल है, म्यूऑन जिसको कहते हैं। अब वो हुआ क्या, जब अंदर गया, बाहर वहाँ से अनस्टेबिलिटी के कारण वो बाहर आया, उस कारण से हमने पता लगा कि किस ऑर्डर की रेडियस का ऑर्बिट जो है वो न्यूक्लियस के अंदर लाई कर रहा है। उससे हमने क्या किया, उस लाइक मैक्सिमम आप समझ सकते हैं क्रिटिकल रेडियस का हमने पता लगा दिया कि इस ऑर्डर की, इस ऑर्डर से कम जो होगा वो न्यूक्लियस के अंदर रहेगा, इस ऑर्डर से बड़ा होगा न्यूक्लियस के बाहर चला जाएगा। इसका मीनिंग ये होता है जो न्यूक्लियस है उस न्यूक्लियस के अंदर अल्टीमेटली जो वैल्यू है उस वैल्यू में लाइक जो रेडियस का वैल्यू है उस वैल्यू से वो बाहर रहेगा या फिर अंदर रहेगा। मतलब आपने न्यूक्लियस के साइज़ की बाउंड्री पता कर ली, इससे कम होगा तो अंदर चला जाएगा, इससे कम होगा तो बाहर चला जाएगा। इसी को हमने यहाँ पे वापस एक्सप्लेन कर रखा है। In case of gold foil, in case of gold foil first orbit of muon lies in the nucleus. क्यों करता है लाई? क्योंकि उसका 207 गुना रेडियस छोटा होता है इलेक्ट्रॉन वाले एटम से। The muons in the orbit in the, the muons in the orbit in this orbit are captured by the nucleus, a vacancy is created in the orbit. वो न्यूक्लियस के द्वारा कैप्चर कर लिया जाता है और वहाँ से एक वैकेंसी बन जाती है। This vacancy is filled by the muons. जब वहाँ से पार्टिकल्स निकलता है, लाइक म्यूऑन्स पार्टिकल्स कैप्चर होता है, वैकेंसी वहाँ पे क्रिएट हो जाती है, कैप्चर हो गया ना, वैकेंसी वहाँ पे क्रिएट हो गई and making as a transition from higher level to lower level. वहाँ पे एक ट्रांजिशन होता है, जब वैकेंसी क्रिएट होते हैं तो हायर लेवल से लोअर लेवल में एनर्जी लाइक इमिट करते हुए वो हायर लेवल से लोअर लेवल, इनर ट्रांजिशन जिसको कहते हैं, वो हायर लेवल से लोअर लेवल में ट्रांजिशन होता है और वहाँ से रेज को इमिट करता है। During this transition higher energy X-ray are emitted will provided the information about the binding energy of the nucleus in the orbit. Main काम यहाँ पे होता है एनर्जी का। बाइंडिंग एनर्जी का मतलब होता है वो एनर्जी जो उस न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट है, न्यूक्लियस की एनर्जी है जो कि उन ऑर्बिट को उसके अंदर बांधे रखती है, उसको आप समझ सकते हैं कैप्चर करके रखती है कि भाई आप न्यूक्लियस के अंदर रहो। अब जब उसको म्यूऑन्स पार्टिकल वहाँ से कैप्चर होता है, बाहर निकलता है, मतलब लाइक इलेक्ट्रॉन के द्वारा कैप्चर कर लिया, नहीं सॉरी लाइक न्यूक्लियस के द्वारा कैप्चर कर लिया जाता है, तो वहाँ पे वैकेंसी बनती है। तो हायर एनर्जी का स्टेट्स, अब हायर में कोई अगर पार्टिकल होगा हायर ऑर्बिट के अंदर, हायर एनर्जी स्टेट के अंदर, तो वो अब नीचे आने की कोशिश करेगा। और जब नीचे आएगा तो वहाँ से ये नीचे आएगा तो ये ट्रांजिशन में यहाँ से कुछ रेज को इमिट करेगा, और वो जो रे होगी भैया वो एक्स रे होगी, और वो एक्स रे जो है वो उस न्यूक्लियस की बाइंडिंग एनर्जी के बारे में हमको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी, और उस इन्फॉर्मेशन से हम पता कर सकते हैं कि न्यूक्लियस का जो न्यूक्लियर फोर्स है, न्यूक्लियस का जो इफेक्ट है, कितने साइज तक है, कितने डिस्टेंस तक है, उससे हम उसके रेडियस का पता लगा सकते हैं। And it was consider like and if we consider the charge is distributed over the finite region as compare to the point charge, अब वहाँ पे पॉइंट चार्ज नहीं है, वहाँ पे हमने पूरा फाइनाइट चार्ज मान लेते हैं ऐसा कि न्यूक्लियस के ऊपर फाइनाइट चार्ज जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो डिक्रीज द बाइंडिंग एनर्जी, तो उस केस में क्या होगा, बाइंडिंग एनर्जी पॉइंट चार्ज की तुलना में वहाँ पे डिक्रीज होगी। So this decrease in the binding energy of the muons is related to the nuclear radius. Binding energy decrease होने का मतलब है भैया यहाँ पे न्यूक्लियस है, इससे आप जितना दूर जाएंगे तो इसकी जो बाइंडिंग एनर्जी है भैया उसके इफेक्ट में कमी होगी, डिक्रीज होगी। आप जितना दूर जाओगे उसके इफेक्ट में बाइंडिंग एनर्जी, जो न्यूक्लियस की बाइंडिंग एनर्जी है तो इफेक्ट में कमी होगी। तो आप समझ सकते हैं कि जहाँ तक उसका एक पर्टिकुलर लाइक आप समझ सकते हैं एक वर्चस्व है, जहाँ तक वो इफेक्ट करती है वहाँ तक अब न्यूक्लियस की रेडियस हो जाएगी, और ज्यों ज्यों आप दूर जाएंगे वैसे वैसे उसका इफेक्ट जो है वो कम होता जाएगा। आगे बढ़ते हैं। So this decrease in the binding energy the of the muons is related to the nuclear radius. So the nuclear radius emitted from the center is the good agreement with the earlier measured result from the other method. तो जो ये जो मेथड होता है, ये मेथड अर्लियर जो फाइंड किया गया था, जो कि एक्सपेरिमेंट के बेस्ड पे और कुछ कंक्लूजन निकाला था, फिर उससे एक आप समझ सकते हैं मतलब एक यहाँ पे लाइक एक रिलेशन दिया गया था, उस रिलेशन को यहाँ पे यूज़ करते हुए हम वो काम करते थे, बट उससे एग्जैक्ट और लाइक एक्यूरेट मेथड इसको माना गया। तो इससे क्या होता है, बाइंडिंग एनर्जी के बेसिस पे यहाँ पे निकाला जाता है। और जो पहले मेथड दिया गया था वो था R is equals to R naught A to the power one by three, ठीक है, ये ऐसा कुछ रिलेशन दिया गया था जहाँ पे इसका वैल्यू करीब 1.2 से लेके 1.3 into ten to the power minus fifteen metre इससे मिलता है। ये तो पहले दिया गया था रिलेशन, इससे आप हालांकि ये भी रिलेशन सही है, आप अगर इसमें इसको पुट करोगे तो भी बात वही है, लेकिन ए यू के लिए जो 7.5 आपको मिलता है वो अब यहाँ पे कम होके 1.3, 1.2 के अराउंड रह जाता है। तो अल्टीमेटली न्यूक्लियस के साइज़ का एक्यूरेट पता आप यहाँ पे लगा सकते हैं। बट एक बात हमको आपको बताना चाहेंगे कि न्यूक्लियस का radius always ten to the power minus fifteen order का होता है, हमेशा दस की घात माइनस पंद्रह मीटर या एक फर्मी या एक फेंटोमीटर के जितना होता है, इस ऑर्डर का होता है। इसमें चाहे आगे पीछे हो जाए लेकिन हमेशा इसी ऑर्डर का रहेगा। This is all about the, um, X-ray method to find the size of nucleus. So I hope आपको पूरा टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। So thanks for watching my video. Keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.